नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। खंड शिक्षा अधिकारी की वैकेंसी के बारे में, उसके syllabus, उसकी books, क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, ये सब हम लोग एक पिछले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो उस वीडियो को भी ज़रूर देख लीजिएगा। आप लोग की बहुत सारी क्वेरीज हैं, बहुत सारे कमेंट जो है लगातार आप लोग करते रहते हैं, तो एक बार जो है फिर से जो है उन्हीं चीज़ों को दोहराते हैं और यहाँ पर विशेष फोकस रहेगा कि किस तरह से कम समय में हम इस परीक्षा की तैयारी कर सकें और books हमको कौन सी सेलेक्ट करनी चाहिए, साथ में परीक्षा की संभावित तिथि क्या है, इन सब चीज़ों पर हम डिस्कस करेंगे। इसलिए इस वीडियो को देखने के लिए आप फुर्सत से बैठे, मतलब आपके पास अच्छा समय होना चाहिए जिससे आप शुरू से आखिरी तक जब वीडियो देखेंगे तो आपके मन में जितनी भी शंकाएं हैं वो सब जो है क्लियर हो जाएंगी, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और आपको किस तरह से पढ़ाई की शुरुआत करनी है, किन चीज़ों को फोकस करके चलना है इस परीक्षा के लिए, ये सभी आप समझ पाएंगे। तो जैसे लोक सेवा आयोग की अन्य परीक्षाएं होती हैं उसी तरह से प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा दो भागों में विभक्त है और प्रारंभिक परीक्षा जो है आपके सामने है और लक्ष्य आपका जो है बहुत दूर नहीं है, यानी आपके पास बहुत ज़्यादा समय नहीं है। जो खबरें आ रही हैं, जो स्रोतों से लोग बता रहे हैं, काफ़ी चर्चा में है कि 22 मार्च को जो है ये exam हो सकता है। तो 22 मार्च को अगर वास्तव में exam होता है, खैर मैं इस बात की पुष्टि नहीं करता हूं, लेकिन चूंकि एक संभावित तिथि और बहुत अच्छे स्रोतों से जो है निकल कर आ रही है तो कुछ ना कुछ इसमें सच्चाई भी हो सकती है, नहीं तो अभी आयोग जो है इसको क्लियर करेगा ही। जल्द ही आयोग की तरफ से जो है विज्ञप्ति आने वाली है कैलेंडर को लेके, तो उसमें इस परीक्षा के बारे में भी क्लियरिटी होगी। तो इस वीडियो को आप पूरा देखें, तभी आप जो है जिन चीज़ों को मैं आपको समझाना चाहता हूं वो समझ पाएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले कुछ क्वेरीज आपकी जो है हमारे जो वर्तमान में टेस्ट सीरीज चल रही है उसके बारे में है, तो बस मैं एक मिनट में अपनी बात जो है टेस्ट सीरीज के बारे में आपको बताऊंगा, क्योंकि हम जितनी सारी पुस्तकों की आगे बात करेंगे, जितनी भी स्ट्रेटजीज़ की बात करेंगे, उन सब का निचोड़ जो है हमने इस टेस्ट सीरीज में, इस क्रैश कोर्स में डाला है। जितनी भी पुस्तकें या जितनी भी नोट्स, तो हमने जो है इस तरह से हर प्रश्न की व्याख्या को लिखा है, इस तरह से प्रश्नों का सिलेक्शन किया है कि अगर आपके पास बहुत समय नहीं है, आप एक पार्ट टाइम जो है स्टूडेंट हैं, क्योंकि कई सारे आप में से ऐसे लोग जुड़े हुए हैं हमारे साथ जो लोग कहीं ना कहीं शिक्षक हैं, बीएड करके वो कहीं पढ़ा रहे हैं, सरकारी सेवा में हैं या प्राइवेट सेवा में हैं, तो उनके पास बमुश्किल तीन चार घंटे का समय है। तो ऐसी स्थिति में आप भारी भरकम किताबों को जो है दो महीने में नहीं समाप्त कर पाएंगे, जो कि एक वास्तविकता है। इसी को ध्यान में रखते हुए पूरे syllabus को जो है पूरे गहराई से टच करते हुए इस टेस्ट सीरीज को डिजाइन किया गया है, जिसमें कुल 15 टेस्ट हैं। इन 15 टेस्ट में 11 जो है फुल syllabus पर बेस्ड हैं और करंट अफेयर्स के स्पेशली 4 टेस्ट हैं, क्योंकि लगभग 30% जो है इस पेपर का भाग जो है करंट अफेयर्स से कवर होता है, तो करंट अफेयर्स पर वेटेज है। इस तरह से 15 टेस्ट और उनकी पीडीएफ आपको दी जाएगी। आप वेबसाइट के माध्यम से या हमारा decode exam का ऐप है उस पर आप टेस्ट को अटेम्प्ट कर सकेंगे। साथ में ही वहीं से आप जो है पीडीएफ फाइल को डाउनलोड कर सकेंगे। आप चाहें तो उसको कंप्यूटर में पढ़ सकते हैं, नहीं तो आप चाहे उसका प्रिंट निकलवा के पढ़ सकते हैं, ये आपके ऊपर है। और वो ऐसा मटेरियल होगा कि आपके हर एग्जाम में वो काम आने वाला है। तो ये टेस्ट किस प्रकार का है, कैसा है, इसको देखने के लिए जो है आप हमारे डेमो पीडीएफ को जो है डाउनलोड कर लीजिए। डेमो पीडीएफ अगर आपको नहीं मिल रही है तो ये नंबर आपके सामने दिया हुआ है nine five zero six seven four two five four six. इस पर आप कॉल करिए, व्हाट्सएप करिए और उसमें अपनी बात को बता दीजिए। आपको जो है डेमो पीडीएफ का लिंक जो है भेज दिया जाएगा। और कोई भी आपकी समस्या हो इस एग्ज़ाम के बारे में, कोई भी क्वेरी हो, आप वो भी पूछ सकते हैं, उसका भी जो है समाधान किया जाएगा। तो बीईओ परीक्षा के लिए ये पूरा जो है फुल पैकेज है, फुल सोल्यूशन है आपके लिए, क्योंकि वीडियो के माध्यम से आप देख रहे हैं लगातार जो है जो हमारे साथी टीचर और मैं इस चैनल पर आपको जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं सारे सब्जेक्ट के syllabus से जो है रिलेटेड, वो हम लगातार पढ़ा रहे हैं और अब हमारी गति और बढ़ने वाली है। तो वीडियो के माध्यम से हम यहाँ सपोर्ट करेंगे ही, साथ में आप अगर जो है इस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर लेते हैं, इस क्रैश कोर्स को ज्वाइन कर लेते हैं, तो आपको जो है नोट्स मिल जाएंगे क्वेश्चन आंसर के फॉर्म में, जिससे आप पढ़ के जो है जल्दी से जल्दी अपना syllabus कवर कर लेंगे। तो ये सब बातें हो गई टेस्ट सीरीज के बारे में। अब हम जो है मेन अपने जो हमारे आज वीडियो का विषय है उस पर चलते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको एक अलर्ट बताना चाहता हूं कि ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ होने की तिथि तो 13 दिसंबर थी, लेकिन अंतिम तिथि जो है परीक्षा शुल्क बैंक में जमा करने की ये 10/1 है, 10 जनवरी। तो अगर कोई अभी भी इंतजार कर रहा है, कुछ सोच विचार रहा है या किसी कारणवश जो है नहीं जो है आप जो है फीस को जमा कर पाए हैं, फॉर्म को अप्लाई कर पाए हैं, तो आप इस मौके से, इस सुनहरे मौके से चूक सकते हैं, क्योंकि ये जो है मौका 13 साल बाद आया है बीईओ की भर्ती का। तो 10 जनवरी तक आप हर हालत में जो है अपना बैंक में फीस जमा कर दें और उसके बाद जो है सबमिट करने की लास्ट डेट भी 13/1 रखी गई है, लेकिन आप जो है किसी भी तरह से इंतज़ार ना करें और जल्दी से जल्दी अपना जो है फॉर्म अप्लाई कर दें।
शैक्षिक योग्यता के बारे में बिल्कुल क्लियर, क्रिस्टल क्लियर जो है आयोग जो है विज्ञापन अपना निकाल चुका है। इसमें कहा गया है कि सीधे सीधे बीएड जो है मान्य होगा। इसके अलावा अगर आप एमए में या बीए में जो है एजुकेशन से, एजुकेशन सब्जेक्ट से है तो वो नहीं मान्य होगा, जैसा कि आप लोग की मोस्ट क्वेरीज थी जो है। और पहले एक डिप्लोमा होता था एलटी का, अगर एलटी किसी ने कर रखा हो जो है, जो अब बंद हो चुका है, तो वो भी मान्य होगा। बीटीसी इत्यादि नहीं मान्य होगा। तो ये जो है सीधे सीधे इसके बारे में है, इस पर कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब बात आती है कि ये आपका syllabus है, प्री एग्जाम का syllabus है, पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं। इसको कुल 11 खंडों में बांटा गया है, जिसमें से आपको 120 प्रश्न जो है एग्जाम में मिलेंगे और इसका पूर्णांक 300 होगा, समय 2 घंटा होगा, निगेटिव मार्किंग भी होगी और पेपर का स्तर जो है समीक्षा अधिकारी वाला जो पेपर होता है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग का, उसके समकक्ष होगा। क्यों? क्योंकि अगर जो है इसमें से एक दो चीज़ों को हटा दिया जाए और हिंदी जो है समीक्षा अधिकारी से निकाल दी जाए तो इस syllabus में कोई भी अंतर नहीं है समीक्षा अधिकारी से। तो आप जो है ये मान के चलें कि पेपर का स्तर अच्छा होगा, यानी कठिनाई का स्तर अच्छा होगा। और जिस तरह से लोक सेवा आयोग ने अभी पीसीएस की परीक्षा में अपना प्रदर्शन दिखाया है कि पेपर जो है किस स्तर का आया था, क्योंकि अब धीरे धीरे जो है संघ लोक सेवा आयोग यानी यूपीएससी के पैटर्न पर बढ़ने का प्रयास है, तो उसी लिए जो है अब जो भी चीज़ें पूछी जा रही हैं वो वन लाइनर नहीं है। आपको फैक्ट भी पता होने चाहिए, आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर होना चाहिए और आप में जो है निर्णय लेने की क्षमता होना चाहिए। प्रश्न में कई प्रश्न ऐसे होते हैं कि अगर आप सही डिसीजन लेते हैं दो ऑप्शंस के बीच में, कथन कारण हो चाहे वो मिलान वाला हो, और सही तरीके से उसके बारे में सोचते हैं तो आप उस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकेंगे। तो आपको जो है क्वेश्चन पढ़ने का, उत्तर देने का अपना जो एटीट्यूड है उसको भी थोड़ा सा जो है बढ़ाना होगा, निखारना होगा, जिससे आप कुछ और जो है इम्प्रूव कर सकें। तो हम इस पूरे syllabus पे सेगमेंट वाइज अभी डिस्कशन करेंगे और कौन-कौन सी Books आप पढ़ सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे। उससे पहले एक छोटी सी बात ये कि आप में से मैं मानता हूं कि तीन कैटेगरी के लोग ये वीडियो देख रहे होंगे, यानी एक स्टूडेंट कैटेगरी कम्युनिटी की बात कर रहा हूं, वो तीन तरह के। एक तो वो है जो लोक सेवा आयोग की यानी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की नियमित रूप से परीक्षाएं देते रहते हैं, पीसीएस प्री उन्होंने निकाल रखा होगा, कुछ लोगों ने मेंस, कुछ लोगों ने इंटरव्यू भी दिया होगा, कुछ लोग जो है ऑलरेडी किसी जॉब में सिलेक्टेड होंगे, तो उनको एक अच्छा खासा अनुभव है लोक सेवा आयोग के पेपरों का कि किस तरह से प्रश्न पत्र आते हैं, क्या बदलाव है पुराने सालों के पेपरों के जो भी प्रश्न है वो उनको अच्छे से पता होंगे। तो उनको हम जो है ये मान के चलते हैं कि उनको जो है बहुत ज़्यादा कठिनाई नहीं होगी। अब दूसरी कम्युनिटी कौन सी है?
जो प्योर स्टूडेंट है। प्योर स्टूडेंट का मतलब जो है अभी वो तैयारी करना शुरू किए हैं या साल दो साल से पढ़ रहे हैं, लेकिन लोक सेवा आयोग के परीक्षाओं से बहुत ज़्यादा परिचित नहीं है। लेकिन उनके साथ प्लस पॉइंट क्या है कि उनके पास जो है पढ़ाई के सिवा और कोई काम नहीं है, यानी वो वर्किंग नहीं है, पूरी तरह से पढ़ाई करते हैं और पढ़ाई पे जो है फोकस कर सकते हैं, चाहे वो कहीं अकेले रहते हों, हॉस्टल में रहते हों या घर में रह के पढ़ रहे हों। तो उनको अगर जो है एक सही दिशा बता दी जाए तो वो जो है अपनी जो है दिशा उसी राह पे चल के जो है अच्छे से कोई भी एग्ज़ाम की तैयारी कर सकते हैं। तीसरा जो सबसे प्रॉब्लम वाला वर्ग है जिसको हम कहते हैं पार्ट टाइम स्टूडेंट होना, यानी आप नौकरी कर रहे हैं या मान लीजिए महिलाओं के केस में कहें कि वो गृहस्थ हैं, गृहस्थ जीवन में हैं, बच्चे वगैरह भी हैं, तो ऐसी दशा में जो है आपके पास समय सबसे मुश्किल है कि आप समय निकालें और आपकी इच्छा भी है कि आप जो है एक बेटर नौकरी पा जाएं जो है, क्योंकि आपने योग्यता तो है लेकिन आप परीक्षा की तैयारी से जो है कई दिनों से जो है दूर हैं, चाहे वो कोई भी वजह हो, चाहे आपको जो है कोई नौकरी मिल गई हो इस वजह से जो है आपने पढ़ाई बंद कर दी हो, या आप नौकरी नहीं पाए, आप जो है किसी और जो है काम में व्यस्त हो गए, तो ऐसा वर्ग जो है सबसे ज़्यादा समस्या उसके सामने आती है। तो हम स्ट्रेटजी को जो है दो तरह से डिस्कस करेंगे। ये सारी बात बताने का मतलब ये था कि जो पूरी स्ट्रेटजी तैयारी की है उसको हम दो तरह से डिस्कस करेंगे। एक तो जो है रेगुलर स्टूडेंट्स हैं और एक जो है पार्ट टाइम स्टूडेंट, तो दोनों को अलग-अलग क्या करना चाहिए। तो पहले हम बात करेंगे जो है रेगुलर स्टूडेंट्स की, क्योंकि बुक्स भी पढ़नी है तो आपके पास समय होना चाहिए। और ये मान के चलिए कि अगर आप 4 से 5 घंटे नहीं निकाल सकते हैं तो आप जो है बहुत अच्छी तैयारी नहीं कर पाएंगे। वैसे इन सब परीक्षाओं में 8 घंटे 10 घंटे भी डेली पढ़ना कम है, लेकिन अगर आप बहुत कंसंट्रेट होके अच्छे से और बिना किसी व्यवधान के, व्यवधान का मतलब ये है कि बीच में आप मोबाइल नहीं देखते हैं, बीच में इधर उधर टहलने नहीं जाते हैं, थोड़े-थोड़े ब्रेक्स के बाद लगातार पढ़ते हैं, तो अगर ऐसे में आप 4-5 घंटा भी नियमित पढ़ रहे हैं, यहाँ पर कंसिस्टेंसी बहुत ज़रूरी है। अगर आप नियमित हैं और एक शेड्यूल बनाकर पढ़ रहे हैं तो आप निश्चित रूप से जो है इस परीक्षा में अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम सामान्य विज्ञान से बात करेंगे। करंट अफेयर्स के अगर क्वेश्चंस को छोड़ दिया जाए, क्योंकि टॉप रैंकिंग उसकी रहती है, सबसे ज़्यादा प्रश्न जो है उसी से आते हैं। उसके बाद अगर दूसरे नंबर पर कोई है तो सामान्य विज्ञान, फिर ज्योग्राफी, फिर हिस्ट्री। तो ये चार चीज़ें ऐसी हैं, यहाँ पर आप जो है नोट कर सकते हैं। पहली चीज़ करंट अफेयर्स, फिर जनरल साइंस, सामान्य विज्ञान, इसमें बायोलॉजी भी आता है, फिजिक्स केमिस्ट्री भी आता है। उसके बाद अगर हम बात करें जो है तो ज्योग्राफी का नंबर आता है, इसमें Indian geography, world geography, physical geography, साथ में इन्वायरमेंट, इकोलॉजी, और चौथे नंबर पर हिस्ट्री, जिसमें एंशिएंट, मिडवल, मॉडर्न सब शामिल हैं। अगर आप इन चार सब्जेक्ट पे कमांड बना पाए और इसको अच्छे से पढ़ पाए पेपर तक, बाकी सब्जेक्ट्स के भी क्वेश्चन आते हैं, उनका भी अपना एक महत्व है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो है प्रोमिनेंटली, फ्रीक्वेंटली और जो है अगर संख्या में देखा जाए तो सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस जो है इन एरियाज से आते हैं। तो सबसे पहले हम सामान्य विज्ञान की बात करते हैं। सामान्य विज्ञान जो लोग साइंस साइड से हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा टफ चीज़ नहीं है। सामान्य विज्ञान पे सीधे सीधे यानी स्ट्रेट क्वेश्चंस आते हैं बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री से, और जो आपने हाई स्कूल इंटर के लेवल तक पढ़ रखा है उसी तरह के क्वेश्चंस आते हैं। सबसे अच्छी बात क्या है कि इनमें जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का रिपीटिशन भी होता है। तो जो लोग नई शुरुआत कर रहे हैं उनको सबसे पहले क्या करना चाहिए, घटना चक्र। घटना चक्र या कोई भी जो है बुक, अब तो यूथ पब्लिकेशन है, शिल्पी पब्लिकेशन है, इन सब की बुक्स आती प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आंसर की, उसमें सॉल्व क्वेश्चन आंसर दिए रहते हैं, उनका डिस्क्रिप्शन दिया रहता है। तो आपको जो है सबसे पहले घटना चक्र से जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आंसर को पढ़ लेना है, सारे देख लेना है और उनका जो है डिस्क्रिप्शन भी पढ़ लेना है, क्योंकि अगर क्वेश्चन नहीं रिपीट होता है तो आपको डिस्क्रिप्शन पढ़ेंगे तो उससे संबंधित चीज़ें आपको पता चल जाएंगी। उसके बाद सबसे जो अच्छा तरीका है वो है एनसीईआरटी पढ़ने का। एनसीईआरटी अगर नाइन टू ट्वेल्व आप जो है जनरल साइंस की जो है सारी ले लीजिए और उसको आप अगर जो है समय दे पाएँ तो एनसीईआरटी से बेहतर कुछ नहीं है, क्योंकि जितनी भी जो है अच्छी स्तरीय बुक्स मानी जाती हैं सभी एनसीईआरटी पर ही बेस्ड होती हैं। तो एनसीईआरटी सबसे बढ़िया तरीका है। उसके बाद आपके पास और कम समय है मान लीजिए, तो आप जो है सबसे पॉपुलर बुक जो है ल्यूसेंट जनरल साइंस की या किसी भी अन्य प्रकाशन की जो है जनरल साइंस की बुक जो आप पढ़ते आए हो आपके पास हो। महेश वर्णवाल की एनसीईआरटी सार आती है बहुत सारे जो है उसमें, तो आप वो भी ले सकते हैं, साइंस की भी आती है। इसके अलावा ज्ञान पब्लिकेशन की आपने देखी होगी बुक्स जो है काफ़ी रंगीन छपाई वाली होती है, अच्छी क्वालिटी की बुक है जो है, तो आप जो है उसको भी प्रेफर कर सकते हैं। और दृष्टि पब्लिकेशन की जो है, जो दिल्ली वाला दृष्टि है, उसकी जो है क्विक बुक्स आती हैं, उसकी क्विक बुक्स हर जो है जीएस के सब्जेक्ट के लिए आती हैं, तो उसकी क्विक बुक पतली भी होती है, अगर आप ले लें तो रिवीजन भी आपका हो जाएगा और आप कम समय में उसको ख़त्म कर लेंगे। यहाँ पर कम समय में पतली बुक पढ़ने का मतलब क्या है कि आप जब कोई किताब पढ़ते हैं और आप अगर उसको जो है पूरा पढ़ लेते हैं तो आपके अंदर एक जो है गजब का उत्साह आ जाता है, कॉन्फिडेंस आ जाता है। तो सबसे पहली ज़रूरत आपकी ये है कि आपको जो है स्वतः स्फूर्त होकर जो है अपना कॉन्फिडेंस भी बढ़ाना है, सेल्फ कॉन्फिडेंस। इसलिए आप अगर बहुत मोटी किताब लेके बैठ जाएंगे और उसके जो है आप चौथाई पन्ने भी नहीं पढ़ पाएंगे तो आप डीमोरलाइज हो सकते हैं। लेकिन सही तरीका वही है कि आप जो है फुल कोर्स को पढ़ें, फुल syllabus को पढ़ें, पूरी डीप पढ़ें। लेकिन उससे बेहतर ये है कि अगर आप कम समय में तैयारी कर रहे हैं तो आप पतली किताब को प्रेफर करें और ऑथेंटिक, मतलब जो जिनका जो है पब्लिकेशन ऐसा माना जाता है कि एरर फ्री हो, छोटे मोटे एरर जो है सभी जगह हो सकते हैं, लेकिन एरर फ्री हो तो ऐसे पब्लिकेशंस को प्रेफरेंस दीजिए। तो ये इनमें से आप जो है कोई एक ऑप्शन चूज कर सकते हैं, सभी आपके लिए बेटर है। इसके बाद जैसा कि मैंने कहा था तीसरे नंबर पर वेटेज आता है भारत का इतिहास, तो इसमें प्राचीन और मध्यकालीन, और अगला पोर्शन क्या है, मॉडर्न हिस्ट्री, जो इसके बाद हम देखेंगे। तो प्राचीन और मध्यकालीन को मिला के जितने क्वेश्चन आते हैं उतने जो है मॉडर्न हिस्ट्री से अकेले आते हैं। यानी प्राचीन और मध्यकालीन को आपको जो है पढ़ना है। इसके लिए भी सबसे बेहतर स्रोत जो है एनसीईआरटी ही मैं मानता हूँ, लेकिन कम समय है, आप कई सारी किताबें नहीं पढ़ सकते। कुछ लोग एनसीईआरटी को इसलिए भी नहीं पढ़ते हैं कि उनको लगता है बहुत आसान किताबें हैं ये जो है, और ये तो बचकानी चीज़ें इसमें लिखी हुई हैं। लेकिन जो है आप अगर उसको पढ़ते हैं तो आपको पता चलेगा कि वास्तव में जो बेस है वो वहीं पर छुपा हुआ है, वहीं से शुरुआत करनी चाहिए। महेश वर्णवाल साहब की जो है एनसीईआरटी सार करके पूरी सीरीज आती है कई बुक्स की, तो उसमें भी आप जो है एनसीईआरटी के बेस पर लिखी गई है और अच्छी बुक है। उसमें चैप्टर वाइज सेगमेंट वाइज जो है अच्छा थोड़ा थोड़ा डिस्क्रिप्शन देते हुए, तो ये ऐसी बुक है जिसको आप आसानी से ख़त्म कर सकते हैं अगर आप जो है कम समय पढ़ना चाहते हो। इसके अलावा एक किरण कंपटीशन टाइम्स की जो है, जिसका अभी रिवीजन भी हो गया, नया संस्करण आ गया है, तो किरण कंपटीशन टाइम्स, इसको केसीटी कहते हैं। के टी केसीटी की जो है हिस्ट्री की बुक आती है। इसको लेने में क्या फ़ायदा है कि आप मिडिवल, एंशिएंट और मॉडर्न तीनों बुक्स जो है, तीनों जो है एक ही बुक में है, बहुत मोटी बुक भी नहीं है, आप जो है इसको आसानी से पढ़ सकते हैं अगर आप जो है नियमित रूप से इसको पढ़ेंगे। और फैक्ट फैक्ट बुक है ये, इसमें सारे फैक्ट लिखे हुए हैं और क्रमबद्ध तरीके से है, इसलिए आप इसको आसानी से पढ़ पाएंगे। उसके बाद जो है परीक्षा वाणी में भी जो है हिस्ट्री की अब बुक्स आ गई, पहले नहीं आती थी। परीक्षा वाणी का जो स्तर भी है वो भी मैं मानता हूँ कि काफ़ी इम्प्रूव हो चुका है, तो आप उसको भी प्रेफर कर सकते हैं। उसके अलावा अगला ऑप्शन जैसा मैंने बताया दृष्टि की क्विक बुक, तो दृष्टि की क्विक बुक आप ले सकते हैं, जो है हिंदी इंग्लिश दोनों में ही आती है। एस के पांडे की अगर आप बुक लेंगे तो आपको जो है बेहतर बेहतरीन राइटर हैं, एनसीईआरटी पर भी बेस्ड इन्होंने किताब लिखी है, लेकिन इनकी तीनों किताबें आपको जो है अलग अलग लेनी पड़ेगी, प्राचीन, मध्यकालीन और आधुनिक।
तो अगर आपके पास डिटेल में पढ़ने का समय ना हो या आप जो है हिस्ट्री को आपने बहुत अच्छे से पहले से नहीं जानते हैं तो अभी आप जो है इसको नहीं पढ़ पाएंगे, ये भी एक हकीकत है। लेकिन किताब के मामले में ये ज़बरदस्त किताब है। फिर घटना चक्र की मैं बात जो है हर उसमें करूंगा, क्योंकि आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देखना ज़रूरी है। उससे आपको एक पैटर्न का आइडिया होता है कि आयोग जो है किस तरह के क्वेश्चंस पूछता है और पहले किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं और उनका डिस्क्रिप्शन। जब आप इतनी चीज़ों को देख लेते हैं तो आपके अंदर जो है ये हो जाता है कि हमको जो पढ़ना है वो किस दिशा में पढ़ना है। तो आपको जो है जितने भी जीएस के सब्जेक्ट हैं सभी में घटना चक्र की जो है ये बुक्स पढ़नी चाहिए। फिर बात करते हैं मॉडर्न हिस्ट्री, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। तो ये अपने आप में एक बहुत जो है एक तो इंटरेस्टिंग है। अगर आप हिस्ट्री को मॉडर्न मिड मिडवल एंशियंट से घबराते भी हैं तो आपको मॉडर्न पढ़ने में ज़रूर मज़ा आता होगा, ये मैं निश्चित रूप से कह सकता हूँ। तो इसको आप जो है इंटरेस्टिंग तरीके से पढ़ भी सकते हैं और इसको अगर आपने अच्छे से पढ़ लिया तो आप अच्छा स्कोर भी कर सकते हैं, क्योंकि इससे जो क्वेश्चन जो आते हैं वो आप आसानी से कर भी पाएंगे। तो इसमें पहला स्रोत एनसीईआरटी, अगर आप एनसीईआरटी ले रहे हैं तो आपको मॉडर्न हिस्ट्री उसी में मिल जाएगी। फिर किरण कंपटीशन टाइम जैसा हमने बात की इस उसमें भी तो दिया ही हुआ है। महेश वर्णवाल साहब की बुक में भी जो है जो एनसीईआरटी सार है। उसके अलावा परीक्षा वाणी है, एस के पांडे साहब है, दृष्टि की क्विक बुक है, घटना चक्र, चीज़ें वही हैं जो पीछे मैंने बताई। अब ये आप पे डिपेंड करता है कि आप एक सिंगल किताब हिस्ट्री के लेना चाहते हैं या तीनों को अलग-अलग लेना चाहते हैं। ये सब आपके अपने ऊपर डिपेंड करता है कि आप जो है किस लेवल का और कितने समय में उसको पढ़ने की इच्छा रखते हैं। फिर भारतीय राजतंत्र, अर्थव्यवस्था और संस्कृति। तो यहाँ पर जो संस्कृति वाला पोर्शन है, कल्चर वाला, ये तो आपका जो है एंशिएंट हिस्ट्री में कवर हो जाएगा, उसी में जो है ये आ जाएगा। राजतंत्र यानी पॉलिटी की हम बात करें तो पॉलिटिकल साइंस की जो है एनसीईआरटी की बुक आती है, बहुत अच्छी बुक है, आप नाइन टू ट्वेल्थ वाली में आप जाके ले सकते हैं, या सीधा सीधा आप जो है वाणी पब्लिकेशन की, जिसको पूरा नाम परीक्षा वाणी है, आप ले लीजिए। और उसमें आपको वाणी में क्या एक फ़ायदा है, वाणी में आपको जो है जो यूपीपीएससी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं उनको जो है उसमें मार्क किया गया है, उसमें दिया गया है, और उसमें जो बॉक्स बने, बॉक्स के अंदर जो कुछ कंटेंट दिए रहते हैं वो बहुत महत्वपूर्ण होते हैं फैक्ट की दृष्टि से। तो वाणी आप इसमें प्रेफर कर सकते हैं। बाकी दृष्टि की क्विक बुक और घटना चक्र से आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तो एक बार पढ़ने ही हैं, शुरुआत आपको इसी से करनी चाहिए। फिर अर्थव्यवस्था में भी जो है आप एनसीईआरटी ले सकते हैं और परीक्षा वाणी की ले सकते हैं। अर्थव्यवस्था में दोस्तों ध्यान रखिएगा कि स्टैटिक पोर्शन अब बहुत कम हो गया है, अब जो है उसका डायनेमिक पोर्शन यानी जो करंट से रिलेटेड अर्थव्यवस्था है वो ज़्यादा पूछा जाता है। इसलिए आपको कर अर्थव्यवस्था जब आप करंट अफेयर्स पढ़ें तो उसमें इकोनॉमिक्स का जो है बहुत ध्यान रखें, इकोनॉमिक्स की जो करंट घटनाएं हैं उसको ज़रूर देखें। फिर भारतीय कृषि वाणिज्य एवं व्यापार, ये इसमें वाणिज्य और व्यापार तो आपका इकोनॉमिक्स में आ गया। कृषि की बात करें तो आप इसको चाहे ज्योग्राफी से जोड़ के देख सकते हैं या इसको आप इंडिविजुअल सब्जेक्ट के रूप में इकोनॉमिक्स के अंदर ही जो है ये आता है वैसे तो। तो अब जो है कृषि, कृषि से क्वेश्चन आते हैं फसलों के बारे में, रोग के बारे में, किस मौसम में क्या बोया जाता है, प्रजातियां इत्यादि क्या होती हैं। तो इसके लिए जो है सबसे अच्छा तरीका है परीक्षा वाणी की जो है आप जो है एग्रीकल्चर की जो है बुक आती है इतनी पतली सी, वो आप ले सकते हैं। या परीक्षा मंथन में भी जो है एग्रीकल्चर की बुक आती है, सभी हिंदी में भी उपलब्ध है, इंग्लिश में भी। और घटना चक्र में जो है आप जो इकोनॉमिक्स वाली घटना चक्र है उसमें कृषि वाला पोर्शन दिया होगा, आप उसमें से प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देखना ना भूलें। ये कृषि की बात हो गई। अब जनसंख्या, पारिस्थितिकी एवं नगरीकरण, तो पर्यावरण पारिस्थितिकी मैं पढ़ा ही रहा हूं, लेकिन पर्यावरण के लिए आप जो है घटना वो ले सकते हैं, परीक्षा वाणी या परीक्षा मंथन दोनों ले सकते हैं, अच्छी किताबें हैं दोनों जो है। जनसंख्या और नगरीकरण की जहाँ तक बात करें यानी सेंसस की, तो सबसे बढ़िया आइडिया आपके पास ये है कि घटना चक्र की जो है जो जनसंख्या वाली बुक है, जनगणना वाली, वो ले लीजिए। उसका जो संशोधित संस्करण अभी पहले ही आया था तो आप उसको ले लीजिए। इसके अलावा एग्ज़ाम टाइम्स की भी सेंसस की आती है बुक, पतली है जो है, तो वो भी किताब अच्छी है, ऑथेंटिक किताब है। फिर परीक्षा वाणी भी आपके सामने विकल्प है इन्वायरमेंट के लिए। और घटना चक्र से जो है आपको इन सब सेक्शंस को जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देखना पड़ेगा। तो ये हमने छठे सेगमेंट की बात कर ली। अब आते हैं बहुत बड़े सेगमेंट पे जो दूसरे तीसरे नंबर पर महत्व रखता है इस परीक्षा के लिए और यूपीपीएससी की जितने भी एग्जाम्स हैं सभी के लिए। तो विश्व का भूगोल और भारत का भूगोल दोनों का बराबर वेटेज है। अपने चैनल पर यानी decode exam पर जो है आशु सर इसको लगातार पढ़ा रहे हैं। आप लोग उसको शुरुआत में आपने इंटरेस्ट लिया, लेकिन आप इधर जो है नहीं देख रहे हैं, जबकि वो बहुत ही सिस्टमेटिक, बहुत अच्छे तरीके से पूरे मैप के साथ में आपको बता रहे हैं। तो अगर आप में से कोई इंटरेस्टेड हो तो उन वीडियोस को ज़रूर रेगुलर फॉलो करिए, आपका जो है कॉन्सेप्ट लेवल तक वहाँ क्लैरिटी हो जाएगी। अब एनसीईआरटी यहाँ पर भी बहुत उपयोगी है, क्योंकि एनसीईआरटी जो है बहुत अच्छा है, इसका जो है एनसीईआरटी में मटेरियल। परीक्षा वाणी भी आप ले सकते हैं, महेश वर्णवाल की भी इसमें एनसीईआरटी, महेश वर्णवाल तो जो है भूगोल के वैसे भी जो है अच्छे उसमें गिने जाते हैं लेखकों में, और सबसे ज़्यादा जो है सामान्य जो है अभ्यर्थियों में जो है सबसे ज़्यादा प्रचलित बुक जो है प्री के लिए महेश वर्णवाल ही है। तो आप जो है ये ले लेंगे तो ये वन टाइम सोल्यूशन है महेश वर्णवाल। दृष्टि की क्विक बुक भी आपके सामने ऑप्शन है, और घटना चक्र से आप जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को देखेंगे। अब अगला सेगमेंट करंट अफेयर्स।
जो सबसे बड़ा आपके पास सेगमेंट है, और ये सेगमेंट ऐसा है कि आप इसको जब आप ऑफिस में काम कर रहे हो तब भी आप बीच में समय निकाल कर पढ़ सकते हैं। कैसे पढ़ सकते हैं? आप जो है वेबसाइट, तमाम वेबसाइटें हैं अच्छी अच्छी, जीके टुडे है, परीक्षा तैयारी, ये सब जो है, तो आप किसी पे भी जो है जाकर जो है जब आप बिज़ी हो कहीं भी हो, आप या तो उनका ऐप इंस्टॉल कर लीजिए, आप उनसे पढ़ते रहिए। दूसरी चीज़, शुरुआत आपको जो है रोज़ एक अपना जो आप घर में पेपर आता है नॉर्मल, चाहे वो दैनिक जागरण हो, हिंदुस्तान हो, अमर उजाला हो, आप उसकी जो है राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं को जो है नियमित रूप से पढ़िए और अगर आपके पास समय है तो आप उसको नोट भी करते रहिए। मान लीजिए आपने सुबह को पेपर खोला, आपने देख लिया पाँच छः खबरें ऐसी हैं जो करंट अफेयर्स के लिहाज से इम्पॉर्टेंट हैं, आप शाम उसको सुबह जो है पढ़ लीजिए, उसके बाद शाम को जो है उसके नोट्स बना के रख लीजिए। आपको एक घंटा लगेगा, लेकिन उस एक घंटे में आप जो नोट कर लेंगे उसके अलावा आपको मैगजीन्स और बाकी चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ज़्यादा से ज़्यादा आप जो है जब एग्ज़ाम के पंद्रह दिन बीस दिन पहले जो उस समय अर्धवार्षिकी या वार्षिकी कोई बुक आई हो किसी भी प्रकाशन की जिसको आप अच्छा समझते हैं, आप उसको जो है रिवीजन कर लें उस समय। इसके अलावा दूसरी चीज़ मंथली मैगजीन्स, अभी समय है, आप कोई ना कोई मंथली मैगजीन फॉलो करते होंगे अगर जो है लगातार तैयारी कर रहे हैं तो। मंथली मैगजीन में ई दृष्टि है, घटना चक्र है, घटना सार है, समसामयिकी महासागर है, क्रॉनिकल है। क्रॉनिकल दो तरह की आती है, एक पतली वाली आती है वो ज़्यादा बेटर है जो है एग्ज़ाम के लिए, प्रतियोगिता दर्पण है, पीआईबी की वेबसाइट है, बाकी बहुत सारे जो है चैनल हैं। यहाँ पर भी जो है decode exam पर भी जो है करंट अफेयर्स जो है लगातार डेली सुबह दस क्वेश्चंस की सीरीज आती है, उसके साथ व्याख्या दी जाती है। तो आप विभिन्न माध्यमों से पढ़ सकते हैं। लेकिन ये जान लीजिए कि करंट अफेयर्स अगर आप नहीं तैयार करेंगे तो आप कम से कम जो है बीस से पच्चीस प्रश्नों को भुगतने के लिए तैयार हो जाइए। तो करंट अफेयर्स को अभी से ध्यान रखिए। अब आपके मन में ये भी प्रश्न होगा कि करंट अफेयर्स कब से पढ़ना है। मान लीजिए कि बाईस मार्च वाली डेट सही होती है, यानी तो आप कम से कम जो है अप्रैल 2019 से करंट अफेयर्स को पढ़िए, एक साल तक का करंट अफेयर्स। और योजनाएं जो होती हैं भारत सरकार की, किसी राज्य की, वो उससे भी पुरानी पूछी जा सकती हैं। तो करंट अफेयर्स पे आपको सबसे ज़्यादा ध्यान देना है। अब बात आती है रीजनिंग की, रीजनिंग स्किल। तो रीजनिंग के लिए क्या करना है आपको, आपके पास आर एस अग्रवाल होगी, किरण वाली पब्लिकेशन की बुक होगी, कई सारी बुक्स रीजनिंग की होती हैं। तो इसका स्तर जो है आप कैसे समझेंगे, उसके लिए जो है यूपीपीएससी यानी लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश में जो सीसैट का पेपर होता है, तो सी सैट की जो है घटना चक्र में भी बुक आती है, आप चाहे वो ले लीजिए, या आपके पास जिस भी पब्लिकेशन की बुक हो जिसमें सी सैट के पुराने पेपर्स का सॉल्व हो, क्योंकि सी सैट 2012 से ही पेपर है तो अभी बहुत ज़्यादा पेपर भी नहीं है, जो जो भी पाँच छः सात साल के पेपर हैं आप उसको जो है उसको सॉल्व कर लीजिए, उसी से मैथ उसी से रीजनिंग दोनों को सॉल्व कर लीजिए, आपको आइडिया लग जाएगा कि प्रश्नों का स्तर कैसा है। जब एक बार आप स्तर समझ जाएंगे तो आप खुद ही समझ जाएंगे कि आपको कौन सी बुक से जो है पढ़ना है, क्योंकि रीजनिंग की बहुत सारी बुक हैं तो उसको बहुत ज़्यादा सजेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। अब उत्तर प्रदेश एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्शन है। अभी पीसीएस में तो उत्तर प्रदेश नहीं आया था, लेकिन अभी जो है आपके साथियों ने और तमाम लोगों ने जो है आयोग पर दबाव बनाया है। निश्चित रूप से जो है यूपी के प्रश्न पूछे जाएंगे उत्तर प्रदेश विशेष से, उत्तर प्रदेश का करंट अफेयर्स, उत्तर प्रदेश का सामान्य ज्ञान, दोनों चीज़ें पूछी जाएंगी। और पाँच से छः क्वेश्चन जो है नॉर्मली जो है आते हैं, उससे ज़्यादा भी आ सकते हैं। तो घटना चक्र जो उत्तर प्रदेश स्पेशल, ये पुराने प्रश्न पत्रों की बात नहीं कर रहे हैं, तथ्य सार करके जो घटना चक्र आती है उत्तर प्रदेश स्पेशल की, वो आप ले सकते हैं। उसके अलावा एग्जाम टाइम्स की जो है उत्तर प्रदेश विशेष आती है, परीक्षा वाणी की आती है, और घटना चक्र से प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को करना ना भूलें। तो ये हमारा दसवां सेगमेंट हो गया यूपी स्पेशल। और यूपी स्पेशल में करंट अफेयर्स मेरे ऊपर छोड़ दीजिए, पुराने वीडियोस को देख लीजिए यूपी स्पेशल के, आपका सब कवर हो जाएगा। क्योंकि decode exam से अच्छा कहीं पर भी जो है यूपी का करंट अफेयर्स नहीं पढ़ाया जाता, ये मैं दावे से कहता हूँ। आगे चलते हैं, ग्यारहवां और अंतिम जो है इस एनालिसिस का बिंदु क्या है, प्रारंभिक गणित हाई स्कूल स्तर तक, जिसमें अंक गणित, बीज गणित व रेखा गणित सब आते हैं। तो जैसा कि मैंने रीजनिंग के लिए आपको बताया कि आपको जो क्या करना है, सी सैट के पेपर्स को देखना है, तो सेम इसमें भी करना है। सी सैट के पेपर्स में आप देखिए कि मैथ का क्या लेवल है, मैथ के कौन से क्वेश्चन आते हैं, किन चैप्टर से आते हैं। उसके बाद आप जो है उन चैप्टर्स को पहले जो है जो भी बुक है, मैं तो आर एल आर एस अग्रवाल को आपको सजेस्ट करूंगा, किरण की भी आती है, बहुत सारे राइटर्स की आती है, आप जैसे भी पढ़ना चाहें, इसमें कोई बहुत स्पेशलाइजेशन की ज़रूरत नहीं है। जो किताब आपको समझ में आती हो या जिससे आपने कभी प्रैक्टिस की हो, आप उसको प्रेफर कर सकते हैं। तो और यहाँ पर यह भी जानना आपका ज़रूरी है कि चूँकि syllabus में कितने क्वेश्चन हैं, 120 हैं, तो आप ये मान के चलें कि मैथ और रीजनिंग ये लगभग 20 में सिमट जाएगी, 20 से 25 भी हो सकती है और 20 से 15 भी हो सकती है। तो एक एवरेज मान के चलते हैं कि 20 क्वेश्चन में मैथ और रीजनिंग सिमट जाएगा, जैसा कि आरओ के पेपर में होता है। और इसमें आप ये मान के चलें कि 10-10 क्वेश्चन मैथ और रीजनिंग से आएगा, तो आपको उसी हिसाब से जो इसकी तैयारी करनी है। सबसे अच्छी बात क्या है, जिनको मैथ और रीजनिंग आती है उनके ये नंबर पक्के होते हैं, क्योंकि इसमें तुक्का मारने की गुंजाइश ही नहीं होती, तुक्का मारने की जरूरत ही नहीं होती है। वो सीधे सीधे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, चार में से एक ऑप्शन उनका जो है आ जाता है और वो श्योर हो जाते हैं कि हम जो बताने जा रहे हैं वो सही बताने जा रहे हैं। अब जैसा कि मैंने शुरू में कहा था कि जो हमारे पार्ट टाइम स्टूडेंट्स हैं जो इस परीक्षा में सबसे ज़्यादा परीक्षार्थी हैं, क्यों? क्योंकि ज़्यादातर शिक्षक हैं या कोई और जॉब कर रहे हैं, प्राइवेट टीचिंग जॉब कर रहे हैं, या हो सकता शिक्षक ना भी हो, उन्होंने बीएड किया हो, कोई और जॉब कर रहे हो, तो ऐसे लोग जो है बहुत इनकी संख्या ज़्यादा है और उनके पास एक कोई विकल्प नहीं है कि वो जो है अपनी नौकरी को छोड़ दें या जो है नौकरी से छुट्टी ले लें। तो पहली चीज़ मैं आपसे ये कहूँगा कि आप अगर इस परीक्षा के लिए अप्लाई कर रहे हैं और सीरियस हैं तो आपको ये मान के चलना होगा कि आपको कम से कम पाँच घंटे का समय नियमित रूप से निकालना होगा। ये पाँच घंटे आप कैसे निकालेंगे ये आप पे डिपेंड करता है। दो घंटा सुबह, दो घंटा शाम, एक घंटा रात, जिस तरह से भी आप इसको मैनेज कर पाएँ ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन इतना आपको कम से कम करना पड़ेगा, नहीं तो जो है आपके लिए काफ़ी मुश्किल हो जाएगा ये पेपर। तो अब ये है कि आपके पास अगर हम मान के चलते हैं कि 22 मार्च को एग्ज़ाम होगा, जो कि श्योर नहीं है, एक एग्जाम्पल आपको दे रहा हूँ क्योंकि मैं जब तक कोई चीज़ क्लियरिटी आधिकारिक रूप से सामने नहीं आ जाती मैं उसके बारे में कोई जो है टिप्पणी नहीं करता हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, 10 ईयर के जो है सॉल्व, जितना भी लोक सेवा आयोग का जो है परीक्षाओं का पेपर है, 10 साल का जो है आप पेपर, कई सारे पब्लिकेशन की आती हैं बुक्स जो है आप उनसे ले लीजिए और 10 साल की परीक्षाओं का पेपर सॉल्व कर लीजिए, विशेषकर पीसीएस की और समीक्षा अधिकारी की। दो तो आपको करनी ही करनी है, पीसीएस और आरओ, ये दो जो है आपको 10 साल 8 साल जितने भी पेपर आपके पास अवेलेबल हो कर लीजिए। उसमें जो है आपको जनरल स्टडीज़ वाला पोर्शन और साथ में सीसैट वाला, सीसैट में क्या आपको पढ़ना है, मैथ और रीजनिंग, ये इतना ही पढ़ना है। फिर सीसैट की हमने बात कर ली। उसके बाद जो है नियमित रूप से आप जो है ल्यूसेंट जीके या ल्यूसेंट जीके जैसी, जैसे पूजा पब्लिकेशन में आती है, दृष्टि में आती है, कई सारी जो है पब्लिकेशन में जीके की बहुत सारी अच्छी किताबें आती हैं, तो आप जो है जीके की कोई किताब ले लीजिए। जी, उस किताब को जो है आप नियमित रूप से अपने साथ रखिए। अगर आपको ऑफिस में समय मिलता है, स्कूल में समय मिलता है, तो आप उसको पढ़ते रहिए। और उसके साथ ल्यूसेंट साइंस को भी, साइंस हालांकि इसमें भी होगी जीके में, लेकिन यहाँ पर साइंस का चूँकि वेटेज ज़्यादा है और साइंस में थोड़ा जो है स्पेसिफिक थोड़ा टफ क्वेश्चंस भी आ जाते हैं, तो साइंस को आपको जो है अलग से जो साइंस की बुक पढ़नी पड़ेगी। तो उसमें आप दृष्टि की क्विक बुक्स भी सारी ले सकते हैं। ये हो गया। अब थोड़ा सा आप और हिम्मत करें, एनसीईआरटी की बुक्स ले लें, सारी लेने को आपको नहीं कहूँगा, 9 से 12 यानी 9 टू 12 की जो है साइंस ले लीजिए, इकोनॉमिक्स ले लीजिए, इन्वायरमेंट, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, ये जो है ले लीजिए। और सब एक साथ खरीद के लाने की ज़रूरत नहीं है, एक एक करके लाइए और जितना पढ़ पा रहे हैं उसी हिसाब से जो है आगे बढ़ते रहिए। तो इससे क्या होगा कि आपको जो है बहुत ज़्यादा दूसरी बुक्स और नहीं पढ़नी पड़ेगी और एनसीईआरटी की बुक्स जो है आसानी से समझ में आने वाली होती हैं, तो आप एनसीईआरटी की बुक्स से पढ़ेंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा। इसके अलावा आपको क्या करना है, क्योंकि आपके पास जनरल स्टडीज़ को पढ़ने का जो है बहुत अच्छा समय नहीं है, क्योंकि आपके पास समय कम है, तो आपको करंट अफेयर्स में अपनी जो है धाक जमानी होगी। करंट अफेयर्स पे आपको बहुत अच्छा कमांड करना होगा। इसके लिए पिछले एक साल का करंट अफेयर्स, यानी हम मार्च अगर मान के चलते हैं तो पिछले अप्रैल से इस मार्च तक के लिए पूरा करंट अफेयर्स। सबसे पहले तो जो है जो कोई भी रिवीजन सीरीज आई हो, मतलब वार्षिकांक आया हो किसी भी पब्लिकेशन का करंट अफेयर्स का, वो ले लीजिए, जिससे आपका पिछला पूरा हो जाए। और इस चैनल पर वीडियो देख लीजिए जो है, और जो प्रशांत सर ने जो है सर्कुलेट भी किया था, अगर उनके वीडियो के नीचे आप देखेंगे तो लिंक भी मिलेगा, उसमें एक साल का पूरा करंट अफेयर्स दो पार्ट में दो पीडीएफ में दिया गया है। नहीं तो आप जो मैंने नंबर बताया nine five zero six seven four two five four six, उस पर आप जो है कॉल करके जो है मांग सकते हैं। फिर करंट अफेयर्स में आपको जो है एक तो पेपर आप नियमित रूप से पढ़ते ही हैं, अगर आप जो है जागरूक हैं समाज के प्रति और जो है खबरों में खबरों को जानने की इच्छा रखते हैं तो निश्चित रूप से आपकी आदत में होगा। तो डेली कोई ना कोई न्यूज़पेपर आप पढ़ते हैं, बस उसको आपको पढ़ने का आप जो है जो तरीका है, जो एंगल है वो बदलना पड़ेगा। पहले आप जो है स्थानीय खबरों पे ज़्यादा ध्यान देते थे, अब आपको राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय खबरों पर ज़्यादा ध्यान देना होगा। फिर मंथली मैगजीन को एक लेना शुरू कर दीजिए, ई दृष्टि, घटना चक्र, घटना सार, समसामयिकी, महासागर, क्रॉनिकल, प्रतियोगिता दर्पण, जो भी जो है आपको सुटेबल लगे आप ले सकते हैं। मैं सजेस्ट करूंगा क्रॉनिकल जो है हिंदी की जो आती है तीस रुपए की लगभग बुक होती है, पतली होती है, तो आप जो है कम पन्नों में ज़्यादा मटेरियल पा जाएंगे और आपके अंदर जो एक आत्मबल बना रहेगा कि हाँ मैं इस किताब को ख़त्म कर लूँगा, और यही सबसे ज़रूरी है। तो अगर आप इस तरह से इसको फॉलो करेंगे तो निश्चित रूप से जो है आप तैयारी अच्छी कर पाएंगे। और पार्ट टाइम जो है वो टेस्ट सीरीज को ज़रूर ज्वाइन करें, क्योंकि आप अगर इतना सब नहीं कर पा रहे हैं या इसमें से बहुत थोड़ा कर पा रहे हैं और आपने टेस्ट सीरीज हमारे क्रैश कोर्स को ज्वाइन कर लिया है तो आपको बहुत मदद मिल जाएगी। क्योंकि जैसे हम कहते हैं कि एक किताब को पढ़ना है, उसमें से उसका एक्सट्रैक्ट निकालना है, कौन से क्वेश्चन आ सकते हैं, किन की संभावना ज़्यादा है, उसके बारे में सोचना है, तो ये सब काम जो है हमने आपके लिए ऑलरेडी करके रखा हुआ है। हमारी ये आठवीं नौवीं टेस्ट सीरीज है, हमने लगभग हर टेस्ट सीरीज में बहुत बेहतर प्रदर्शन किया है। हमारे कंटेंट से बहुत ज़्यादा जो है पेपर्स में पूछा जाता है और बहुत सारे लोगों ने जो है उसको सराहा है। तो निश्चित रूप से जब आप डेमो टेस्ट देखेंगे तो आप जो है उसको सराहेंगे। टेस्ट सीरीज के बारे में जानने के लिए nine five zero six seven four two five four six इस पे आप जो है व्हाट्सएप पे या कॉल के माध्यम से बात कर लीजिए, जानकारी ले लीजिए। और सबसे पहले हमारा डेमो टेस्ट देखिए, क्योंकि डेमो टेस्ट देख के ही आप अंदाज लगा पाएंगे कि जिस क्वालिटी ऑफ कंटेंट की हम बात करते हैं वो उसमें है कि नहीं है। अगर आपको लगता है कि जो हम कह रहे हैं वो सही है तो आप जो है टेस्ट सीरीज आगे ज्वाइन कर सकते हैं, सारी बात यहाँ पता चल जाएगी। अब थोड़ा सा ये चीज़ें मैं पहले बता चुका हूँ जो इससे पहले लेक्चर हुआ था, तो बस मैं ये आपको दिखा रहा हूँ कि ये जो जितने भी टॉपिक्स हैं उनमें कौन-कौन से महत्वपूर्ण टॉपिक हैं। मान लीजिए आपने एनसीईआरटी ही ले ली, तो आपको ये भी तो पता होना चाहिए कि हम पूरी एनसीईआरटी पढ़ें या जो है कुछ सेलेक्टेड चीज़ें पढ़ लें पहले, और अगर समय मिलेगा तो बाद में पूरी चीज़ें पढ़ लेंगे। तो ये जो आपको दिखा रहा हूँ ये सेम पीडीएफ जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दी जा रही है। साथ ही में टेलीग्राम पर, फेसबुक पर, जहाँ जहाँ भी हमारी प्रेजेंस है वहाँ पर इसका लिंक आपको शेयर कर दिया जाएगा। तो इस तरह से कंप्यूटर में क्या पढ़ना है, प्राचीन मध्यकालीन भारत में, आधुनिक इतिहास में, पॉलिटी में, अर्थव्यवस्था में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो यहाँ पर जो इस तरह से आपको अभी दे दी जा रही हैं। लिंक में आप जो है इसको डाउनलोड करके हमेशा रख लीजिएगा अपने पास, जिससे आप जो है जब भी पढ़ने बैठे तो एक बार आप देख लें कि आपको किस सब्जेक्ट में क्या पढ़ना था। तो दोस्तों निश्चित रूप से ये बहुत ही अच्छा मौका आपको मिला है तेरह साल बाद, और ऊपर से ये राजपत्रित पद है, और राजपत्रित पद तो बहुत सारे होते हैं, लेकिन एक ये प्रतिष्ठित पद है क्योंकि आपको एक पूरे क्षेत्र का जो है सुपरविजन का भार मिलता है। आपके अंडर में कई सारे प्राथमिक विद्यालय, उच्च प्राथमिक विद्यालय, उनके टीचर्स आते हैं, जहां पर जो है एक आप अलग तरह का प्रशासनिक अनुभव जो है महसूस कर सकते हैं, और जो है देश की जो शिक्षा व्यवस्था है, विशेषकर प्राथमिक शिक्षा है, उसमें अपना आप योगदान दे सकते हैं। तो ये एक ड्रीम जॉब आपके लिए हो सकता है। इसके लिए जो है मैंने कुछ आपको जो है सुझाव देने का प्रयास किया। अगर कोई आपको कमी लगती है इस वीडियो में तो आप जो है कमेंट में पूछिएगा, हम उसको आगे आप बताएंगे। और इस जो है जो स्लाइड आपको दिखाई है इसका सारा पीडीएफ जो है पीडीएफ फॉर्म में अवेलेबल है, इस वीडियो के लिंक में आप ले लीजिएगा। और साथ ही में हमारी टेस्ट सीरीज के बारे में भी सारी जानकारी दी है। अगर आप टेस्ट सीरीज लेते हैं तो निश्चित रूप से जो है आप निश्चिंत होके इस परीक्षा की तैयारी कर पाएंगे। तो अभी के लिए इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।